हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल रसुरी की दुनिया दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं आज कल प्लम का सीजन है तो आज हम उसकी रेसिपी बनाएंगे दोस्तों प्लम जिसे मालू बुखारा भी कहते हैं इसे हमने 7-8 पीस में ले लिया है और इसे प्लम डालेंगे और फिर चीनी डाल देंगे फ्लेम लो रखना है हाई बिल्कुल भी नहीं करना है नहीं तो चीनी जल जाएगी हम इसे स्लो फ्लेम पे ही पकाएंगे इसी तरह चीनी को मिक्स करने के बाद लीट लगा देंगे और थोड़ी देर इसी तरह कूख होने चीनी मेल्ट हो चुकी है और इसी तरह हमें स्लो फ्लेम पे ही पकाना है स्पैटला की मदद से हमें प्लम को धीरे धीरे इस तरह प्रेस करना है हमने छिलकों को रिमूव नहीं किया है इसकी वज़े से कलर काफी अच्छा आता है आप चाहें तो चिलके निकाल सकते हैं तो थोड़ी तेर कुक होने देंगे फिर इसे हम चेक कर लेते हैं दोस्तो मैंने इसमें हाफ पिंच फूट कलर डाल दिया है क्योंकि कलर इसका काफी डल आ रहा था अब हम एक बार इसकी लिड हटा के और इसमें दालचिनी का एक छोटा टुकड़ा डाल देंगे और थोड़ा सा हमें इलाची पाउडर डाल देना है आप चाहें तो इसकी भी कर सकते हैं अप्रॉक्समेटली हो चुका है हम इसे 10 सेकेंड और कुक करेंगे और हमारा प्लम जैम त्यार है दोस्तों प्लम को आप भी फूड में जरूर लें यह एंटी आक्सिडन्ट होता है इसमें वेट लॉस भी होता है यह कैंसर को भी रोकता है भरपूर मातरा में इसमें मिनरल पाय जाते हैं इसके और भी कई सारे फायदे हैं इसे जरूर ट्राइ करें दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लें और शेयर जरूर करिएगा जैम को आप किसी बरतन में निकाल लें या फिर किसी जैम के जार में निकाल लें और इसे टोटीला या फिर ब्रेट में लगा के आप खा सकते हैं या इसे ऐसे भी खा सकते हैं इसे आप ऐसे बच्चों को भी खाने के लिए दे सकते हैं थैंक्स फर वाचिंग मैं वीडियो